नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज मैं बात करूंगी jade plant के बारे में, जिसको lucky plant भी बोलते हैं। तो दोस्तों आज जो मैं बात बताऊंगी, अगर आप इन चार पांच बातों का ध्यान रखते हैं तो jade plant कभी भी ख़राब नहीं होगा। और इसको कटिंग से लगाना तो बहुत ही आसान है। इसके ऊपर मेरी वीडियो भी है, मैं आपको कटिंग्स भी दिखाऊंगी इस वीडियो में, जो बिल्कुल बहुत अच्छे से मेरी चल रही हैं। तो काफ़ी सारी कटिंग्स मैंने इसकी लगा ली हैं, कटिंग्स लगा सकते हैं इसकी खूब सारी अब इन दिनों में। दोस्तों अगर आप इसको अच्छे से चलाना चाहते हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ है इसके लिए वो है अच्छी लाइट और सनलाइट। हमें ऐसा लगता है कि ये इंडोर प्लांट है, इसको सनलाइट की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसको सनलाइट की बहुत ज़रूरत है। अगर इसको अब सनलाइट नहीं मिलेगी तो ये बहुत ज़्यादा अच्छे से नहीं चलेगा। दोस्तों कम से कम तीन साढ़े तीन घंटे इसको डायरेक्ट सनलाइट ज़रूर हमें देनी है, तभी ये अच्छे से ग्रोथ करेगा, बिल्कुल हेल्दी रहेगा, पत्तियाँ इसकी मोटी मोटी रहेंगी। तो इसको ऐसी जगह पर रखिए जहाँ इसको पूरे दिन अच्छी लाइट मिले। मेरी इस विंडो पर पूरे दिन अच्छी लाइट मिलती है, इंडोर ही रहता है ये मेरा पौधा, लेकिन पूरे दिन अच्छी लाइट मिलती है और लगभग तीन से साढ़े तीन घंटे इसको अच्छी सनलाइट भी मिलती है, धूप निकलती है जब दिन में। तो इस तरह से आप अगर प्लांट को रखेंगे तो पौधा बहुत अच्छे से ग्रोथ भी करेगा। आप देख सकते हैं इसकी सभी पत्तियां बहुत अच्छे से ग्रोथ इसमें नई नई हो रही है। और दूसरी बात जो है वो है ओवर वाटरिंग। दोस्तों अगर आप इसमें ओवर वाटरिंग करेंगे तो बिल्कुल भी ये पौधा नहीं बचेगा, इसकी पत्तियां झड़नी शुरू हो जाएंगी, बेजान हो जाएंगी और पीली होने लगेंगी, बहुत सारी चीज़ें होनी इसमें शुरू हो जाएंगी। तो पानी तो इसमें कम से कम छः से सात दिन में देना चाहिए मेरे हिसाब से। और बाकी मौसम के ऊपर भी ये चीज़ निर्भर करती है कि बहुत ज़्यादा गर्मी है तो चार पाँच दिन में दे दें, अगर ठंड का मौसम है तो लगभग दस ग्यारह दिन में पानी दें। तो ये चीज़ आपको देखकर और समझनी पड़ेगी दोस्तों। पानी बहुत ही कम चाहिए इस पौधे में, इसमें हमेशा ज़्यादा पानी देने से और सनलाइट की कमी से, लाइट की कमी से ही इसमें सारी दिक्कतें होती हैं। तो ये तीन चीज़ें इसके लिए बहुत ज़रूरी हैं। मिट्टी बहुत ज़्यादा इसकी पोरस रहनी चाहिए जिसमें पानी बिल्कुल भी रुके ही ना। तो इसमें आप कोकोपीट, सैंड, बजरी और कंपोस्ट ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करें ताकि ड्रेनेज बहुत अच्छा रहे। आप देख सकते हैं मेरे पौधे की मिट्टी बिल्कुल सूखी रहती है इस तरह से। इसकी जैसे मैं इसमें पानी भी देती हूँ तो पानी इसका तुरंत ही सारा निकल जाता है ड्रेनेज होल से, और अगले दिन फिर ऐसी ही मिट्टी हो जाती है इसकी, बिल्कुल सूखी सूखी। तो ऐसी मिट्टी रहनी चाहिए, इसमें पानी बिल्कुल भी रुकना नहीं चाहिए। अगर मिट्टी में पानी रुकेगा देने के बाद, जैसे फिर कई दिनों तक बहुत ज़्यादा गीली रहेगी मिट्टी, तो उससे भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स इसमें शुरू हो जाएंगी। इसकी पत्तियां गिरने लगेंगी, पौधे की जड़ें गलनी शुरू हो जाती हैं और पत्तियां बिल्कुल आपने देखा होगा बेजान सी होनी शुरू हो जाएंगी। तो पत, ये पौधा तभी सुंदर लगता है जब पत्तियां इसकी मोटी मोटी हों, एकदम कड़क हों। तो अगर बिल्कुल हेल्दी आपको रखना है, इसे बिल्कुल स्वस्थ रखना है दोस्तों, तो ये इस तरह से आप इसकी केयर करें। ये तीन चार बातें हैं जो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखनी है। ये पौधा बहुत ही अच्छा पत्तियों से भरा हुआ रहेगा, कभी भी ख़राब नहीं होगा। अब बात करें अगर फर्टिलाइज़र की, तो फर्टिलाइज़र इसमें बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए। बिल्कुल महीने में एक बार आप या तो थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट डाल दें या फिर कंपोस्ट ही इसमें दे दें। महीने में एक बार फर्टिलाइज़र इसमें काफ़ी है और मेरे हिसाब से मैं तो महीने में एक बार ही इसमें फर्टिलाइज़र देती हूँ। और बीच बीच में जैसे आप पानी देते हैं तो दाल या फिर चावल का जो पानी होता है वो भी आप इसमें दे सकते हैं, लेकिन फर्टिलाइज़र महीने में एक बार ही दें, ज़्यादा ना दें। तो बस दोस्तों इसकी बहुत ज़्यादा बिल्कुल भी केयर नहीं करनी है और इतना सुंदर और lucky plant इसको बोलते ही हैं। तो अगर आपको इसकी बहुत अच्छी ग्रोथ चाहिए और ये चाहिए कि ये कभी ख़राब ना हो, तो बस ये तीन चार बातें अगर आप ध्यान में रखेंगे तो ये पौधा कभी ख़राब नहीं होगा, चाहे ठंड हो या गर्मी। गर्मी से बचाने के लिए आप इसको इंडोर रखें, ठंड से बचाने के लिए भी इंडोर ही रखें। तो जिस तरह से गर्मी से बचाते हैं उसी तरह से ठंड से भी बचाना पड़ता है पौधे को। तो अगर इस तरह से बचा के और उसको अच्छी सी सनलाइट भी बीच बीच में आप दे दें, जहाँ पर सनलाइट आती हो वहाँ रख दें इसको थोड़ी देर के लिए, अगर आपके यहाँ जहाँ पर विंडो पर सनलाइट नहीं आती है तो। तो ये चीज़ जो है अगर आप करेंगे तो ये पौधा बहुत अच्छे से ग्रोथ करेगा। देखिए यहाँ से मैंने काटी थी कटिंग और यहाँ से अब नई ब्रांच ये निकल गई है। अब मैं आपको कटिंग्स दिखाती हूँ जो मैंने इसकी लगा रखी हैं, तो उनका क्या हाल है इस टाइम वो भी हम देख लेते हैं। दोस्तों इसकी ग्रोथ बहुत स्लो स्लो होती है इस प्लांट की, तो ज़्यादा तेज़ी से नहीं बढ़ता है ये। कटिंग्स भी इसकी लगभग दो ढाई महीना हो गया है और आप देख सकते हैं अभी कितनी छोटी छोटी हैं। इनकी वीडियो मैंने डाली हुई है चैनल पर किस तरह से लगानी है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी। तो देखिए कैसे एक एक में से एक एक पत्ती में से दो दो प्लांट निकल रहे हैं। पत्ती से भी हम इसको ग्रो कर सकते हैं और इसकी टहनी को काट के अगर हम लगाते हैं तो उससे भी हम इसकी कटिंग लगा सकते हैं। ये मैंने टहनी लगाई थी, इसको मैंने अभी चेक नहीं किया है, इसको मैं अभी आपके साथ अभी चेक करूँगी कि ये कटिंग चली है या नहीं। पत्तियाँ तो सारी ही चल गई हैं। दोस्तों कटिंग के लिए बस एक ही चीज़ ध्यान रखनी है कि हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं देना है, बिल्कुल सूखे में चलती है कटिंग, ये समझ लीजिए। बस दो से तीन दिन में हल्का सा स्प्रे किया है मैंने इसमें, हर दूसरे तीसरे दिन मैं थोड़ा सा स्प्रे कर देती हूँ स्प्रे बोतल से। पानी मैंने बिल्कुल भी नहीं दिया है, तभी ये कटिंग चली है, वरना ये सभी गल जाती हैं दोस्तों। अगर इसमें हम पानी देंगे तो ये गल जाती हैं कटिंग। तो देख सकते हैं आप पत्ती भी कितने अच्छे से ग्रो हुई हैं।
तो अगर आप कटिंग लगाते हैं इसकी तो इसमें ये ध्यान रखें, एक तो कोकोपीट लें, उसमें अच्छे से चलती है इसकी कटिंग, और दूसरा पानी बिल्कुल भी ना दें, बस स्प्रे कर दें दो तीन दिन में पानी से, वो भी हल्की सी। तो इस वाली कटिंग को हम देखते हैं ये चली है नहीं, तो या तो आप पत्ती लगा लीजिए या फिर आप इस तरह से टहनी काट कर इसकी छोटी सी, उससे भी आप एक प्लांट बना सकते हैं। तो दोस्तों देखिए इसमें जड़ें बनने लगी हैं। इसको लगाए हुए लगभग एक डेढ़ महीना हो गया है। तो देखिए किस तरह से इसमें नीचे तो कितनी सारी छोटी छोटी सी जड़ें बन रही हैं और ऊपर भी इसमें जड़ें बननी शुरू हो गई हैं। अब ये पौधा चलना शुरू हो जाएगा, इसकी जड़ें बड़ी होती जाएंगी। हमारे कितने सारे ऐसे ही हम इसके jade plant के बहुत सारे पौधे बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। तो कितना आसान है इसको लगाना, बस ध्यान हमें यही रखना है पानी का, कटिंग अगर हम लगा रहे हैं तो। तो दोस्तों ये था आज jade plant के ऊपर एक छोटा सा वीडियो। इस वीडियो में मैंने ज़्यादातर सभी चीज़ें बताने की कोशिश की हैं। अगर आप इन चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो ये कभी ख़राब नहीं होगा। आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you very much.